बाज लोग मुझे मजदूर दोस्त कहते हैं कुछ कहते हैं कि मैं फाहष हूँ यानि आपसीन और वलगर कहने लिखता हूँ कुछ कहते हैं कि मैं तरक्की पसद हूँ, प्रोग्रसिव हूँ यह क्या बेहूद की है? मंटो एक इंसान है और हर इंसान को प्रोग्रसिव होना चाहिए मुझ पर इल्जाम है कि मैं और मर्द के जीन सिरिष्टों के बारे में लिखता हूँ वैशाओं और रंडियों के बारे में लिखता हूँ मेरा मानना है कि हर उस चीज के बारे में लिखा जाना चाहिए जो आपके सामने मौजूद हो मेरी कहानिया पढ़कर किसी भी नॉर्मल इंसान के मुझ से घड़िया जजबात के लार नहीं टपकती आपको मेरा अफसाना पसंद आए या ना आए इसका फैसला आप कर ले मेरी कहानी मेरी दूस्रे कहानी के पाय की है या नहीं इस पर बहस लिटरिक्ष कर ले लेकिन अदब यानि लिटरेचर हर्गिस-हर्गिस फैस्ट नहीं ओसकता मुझ पर अब तक कई मुकंदमे चल चुके हैं अक्सर लोग मुझसे आके पोच्छते हैं कि आप ऐसी कहनी क्यों लिखते हैं, क्यों ने लिखू? क्यों ने लिखू वैशाओं के बारे में? क्या वो हमारे माश्रे का हिस्सा नहीं? उनके यहां मर्द नमाज या दुरूद पढ़ने के लिखूनी जाते हैं? उने वहां जाने के खुली अजासत है, लेकिन हमें उनके बारे में लिखने कि ने, क्यों नहीं? जो चीज जैसी है उसे वैसे ही पेश क्यों ना किया जाए? क्या मत्रा है यह जूँ अशलता कि लेके लेकिता? टाट कोरेशम क्यों कहा जाए? क्या है कुछ भी बोले हैं लोग यह तो बुरा मन है हकिकत से इंकार करना क्या हमें बहतर इंसान बनाएगा मेरे मुकदमों मेरे प्रोसेकुटर साब अकसर इस बात पर जोर दे दे थे के मेरी कहानियों के कुछ किरदारों के जबान गालियों से भरी है लेकिन जो अलफाज मैंने उनके मुह से कहलवाए हैं वो हजारों लोग रोस बर्रा के जिंदेगी में इस्तमान करते हैं मिसाल के तोर पर मैं आप से कहूंँ आप से यार आप तो बड़े अजब चूतिय हो मैं यहा हूं और आप मुझे महाँ ढूंड रहे हो तो कि मैं आपको गाली दे रहा हूं नहीं कैस तरह के अलफाज हमें सवड़कों पर सुनाई नहीं पड़ते यह ज़रूरी है के जमाने की करवटों के साथ अदब भी करवट पढ़े फ्रांस के मशूर नौमिलिगार गुस्ताव फ्रवट के कहानी मदाम बुवारी पर फैशी का इल्जाम लगाए गया आरेंड के जैम जो इसकी किताब यूलेसिस को भी फैशी का इल्जाम जिलना पड़ा देखा जाये तो वली से लेके घाली टक सब पर कभी न कभी इस तरह के इल्जाम लगे है इसलिए ये कोई नई बात तो जी मैं अनसार शुक नमदेल पहले तो आप अपना नाम बदलो उसके बाद मुझसे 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 तो मैं कह रहा था कि मैं माफी चाहता हूँ पर मुझे यह लगता है कि आपके कही अफसाने मायूसी और अवसुर्दगी से बरे हैं यह तो कोई पढ़ के खुद्खुशी कर ले यह हाँ अगर उसका नमानसार यह जो कुष्च भी उसके पाद में है वो हो तो वो कर सकता है तुम यह हर्गिज नहीं जानते कि दूसरों को कैसा महसूस होता है इसलिए आगे से सिर्फ अपनी कहना रहे हैं मैं बनाव सिंगार करना नहीं जानता हूं किसी की जलालत पर इस्तरी करना नहीं जानता हूं नहीं के पत्ते कड़वे सही खून तो साफ करते हैं मैं तो सिर्फ इतना जानता हूं कि मेरी कहनी एक आइना है जिसमें समाज अपने आपको देख सके और अगर किसी बुरी सूरत वाले को आइने से ही शिकायत हो तो इसमें मेरा क्या क्या खुष्ण अगर आप मेरी कहानी को बरदाश्ट नहीं कर सकते तो इसका मतलब यह है कि इस जमाना ही नाकाबिल बरदाश्ट है मैं कोई हंगामा पसंद नहीं और नहीं सेंसेशन लिस्ट हूं मैं उस ससाइटी के चोली क्या उतारूंगा जो पहले से निंगी है उसे कपड़े पहनाना मेरा काम नहीं है मैं काली तखती पर सफेज चौक इस्तमाल करता हूं ताकि काली तखती और नुमाया हो जाए मैं अपने आखें बंद कर वे लूँ और अपने से समीर का क्या करूँ बंद कर वे लेकिक कर वेखें से समीर का कर अपने से लिए जाए कर दो कर दो कर दो कर दो